कीप लेर्निग, कीप ग्रोवग, कीप वाचिंग विल कम तो माइ चैनल आजके इस वीडियो में हम डिसकास करेंगे रिक्वार्मेंट्स अफ एक्सर प्रोडक्शन यानि कि एक्सर प्रोडक्शन के लिए हमें किन किन एक्कूपमेंट्स की ज़रुवत होती है इसको डिस्कस करने से पहले हम लास्ट लेक्चर का एक शौट रिविजन कर लेते हैं, हमने लास्ट लेक्चर में क्या डिस्कस किया था कि उलेक्ट्रोंज किस प्रकार टाइगेट मीटेशल पर टकराते है या इंटर्क inspira करते हैं Ionization of the outer shell और outer shell में ionization से भी हमें heat मिली थी Ionization in inner shell Inner shell के अंदर ionization करने से हमें heat के साथ साथ हमें x-rays भी मिली थी और जो x-rays मिली थी हमें वो characteristics x-rays कहलाती हैं और इन characteristics x-rays का use diagnose के लिए क्या जाता है उसके बाद हमने पढ़ा था interaction with nuclear field कि nuclear field के साथ interaction होने पर electron का क्या result मिलता है तो इसके थूरू हमें मिलता है continuous x-rays या brahm-strelang x-rays जो की radio therapy के लिए use किया जाता है और इसकी जो value होती है वो zero to maximum हो सकती है अब हम बात करते हैं कि हमने last time discuss किया थे कि electrons कैसे टकराते हैं cathode से electrons निकलते हैं anode या target material पर जाकर टकराते हैं और जो electrons की काइनेटिक energy होती है वो heat और x-rays में convert हो जाती है और जो x-rays का production होता है उसके process के अंदर 99% heat का production होता है और 1% x-rays निकलती है तो अब हम बात करते हैं requirements of x-ray production कि x-ray production के लिए किन-किन equipments के requirement होती है अगर हम जैसे कोई भी apparatus बनाएं जिसमें हमें x-rays का production करना है तो हमें किन-किन equipments की जरत होगी the production of x-rays needs the following हमें x-rays की production के लिए nim की जरत होती है पहला आता है electron source यानि कि हमें electron जहां से हमें electron चाहिए तो वो काम करता है cathode का x-ray production के लिए सबसे बहले हमें electron की जरत होती को क्या कर electron नहीं होंगे तो x-rays का production नहीं होगा तो x-ray production के लिए हमें electron source की need होगी और electron source यहां पर काम आएगा cathode दूसरा target अब जो electron का emission हुआ है वो electron कहीं पर जाके टकराएंगे किसी target material पर जाके टकराएंगे तो उसके लिए target की need होगी और यहां पर target बना होगा anode का जो target का काम करेगा electrons को stop करने का काम करेगा अब बात करते हैं third high voltage supply high voltage supply अब जो electrons cathode से निकले हैं वो target तक पहुँच सके उनको इतना kinetic energy हो या फिर उनका उतना velocity हो जो वो target material तक टकरा सके इसके लिए हम high voltage apply करते हैं जो कि electrons को accelerate करती है high voltage के अंदर sorry high velocity के अंदर जिससे electrons cathode से निकलकर target तक पहुँचते हैं और उनसे टकराते हैं अब हम बात करते हैं vacuum की हमें vacuum की जरूत होगी क्योंकि vacuum means vacuum का काम होता further ionization को रोकना यानि कि जो भी atoms vacuum जो भी tube के अंदर atoms के अंदर अगर ionization हो रहा है उसको ये रोकता है tube insert and housing tube insert and housing होती है tube के चाहतरफ क्या protection क्या physical protection के लिए हमने लगाया है क्या equipment लगा है वो और अब बात करते हैं last point glass envelope glass envelope एक glass के tube होती है जिसके अंदर ये सारे equipments रखे जाते हैं electron source, target, high voltage supply दी जाती है उसके अंदर और vacuum होता है ये सब glass envelope के अंदर present होते हैं अब हम बात करते हैं कि जो electrons produce होते हैं वो दो तरह के principles पर produce होते हैं पहला होता है ionization और दूसरा होता है thermionic ignition ionization मतलब कि ions में convert होना यानि कि positive और negative ions में convert होना और thermionic emission होता है जब भी किसी metal surface को हम heat देते हैं तो वहाँ से क्या होता है electrons का production होता है और ionization के अंदर atom से electrons का production होता है electrons can be produced either by ionization in gas or thermionic emission electrons का जो production होता है वो thermionic emission और ionization के principle से होता है the high voltage is applied between the cathode and anode this voltage accelerates the electrons to a high velocity as a result the electron will have high kinetic energy अब जो electrons cathode से निकले हैं एमिट हुए हैं वो target material पर टकराएंगी इसके लिए उनको high voltage supply देनी पड़ेगी जिससे electrons target material तक पहुँच सके तो अब cathode and anode की बीच में हम high voltage apply करेंगे जो क्या करेगा electrons को velocity देगा high velocity में high velocity देगा जिससे electrons cathode से anode तक पहुँच सके हैं as a result the electron will have high kinetic energy और जैसे ही इनकी velocity हम बढ़ाएंगे तो electrons की जो kinetic energy होगी वो भी क्या होगी increase हो जाएगी यानि की velocity यहाँ पर direct है electron की kinetic energy से interlinked है when the electrons are stopped by target material अब जो भी electrons cathode से निकले हैं वो target material पर जाके टकराएंगे वहाँ पर रुकेंगे the kinetic energy is converted into heat and x-rays और जो भी electrons की जो kinetic energy होगी वो heat और x-rays में convert हो जाएगी change हो जाएगी अब हम बात करते हैं कि अगर electrons की जितनी ज़्यादा kinetic energy होगी उतनी ज़्यादा penetrating power की हमें x-rays मिलेंगी तो ज़्यादा penetrating power की x-rays पाने के लिए हम आपको ज़्यादा high voltage apply करना पड़ेगा जिससे इलक्ट्रों की kinetic energy increase होगी और electron की kinetic energy increase होगी तो हमें high penetrating power की x-rays मिलेंगी अब हम डिसकस करते हैं historical x-ray tubes यानि कि कौन कौन सी tubes आज अभी तक आई है जो भी gas tubes आई थी उनके स्टार्टिंग के अंदर कुस advantages थे कुस disadvantages थे जिसके कारण नहीं x-ray tubes आई और ऐसे आती गई खूब से एक्सर ट्यूब्स और अभी present time में जो एक्सर ट्यूब्स चल रही है उनके अंदर कोई disadvantages नहीं है इसलिए वो better work कर रही है तो हम बात करेंगे सबसे पहले gas tube की बारे में जो सबसे पहले जो x-ray tube जो apparatus यूज किया जाता था x-ray production के लिए वो था gas tube अब इसका नाम gas tube है तो इसका नाम gas tube क्यों है यह हम इसके construction के अंदर पता करते हैं construction अब construction की बात करेंगे तो जो भी equipment जो हमने पढ़े थे electron source, target, high voltage, vacuum, glass envelope यह सब तो इसके अंदर यूज होंगी बट क्या इसके अंदर यूज होगा और क्या नहीं होगा वह हम इसके अंदर डिसकस करते हैं In the beginning, gas-filled tubes were used to produce x-rays शुरवात के अंदर जो भी gas tube जो x-ray production के लिए जो tubes used की आती थी उनके अंदर gas हुआ करती थी यानि gas present हुआ करती थी These tubes consist of two electrodes यह जो tube होती है x-ray production की इसके अंदर दो electrodes present होते हैं One is cathode and another is anode एक cathode होता है, दूसरा anode होता है and keep in the steel glass envelope at the opposite end होता क्या है, glass envelope के अंदर दो electrodes होते हैं, cathode और anode जो की एक दूसरे के opposite end में, end पर present होते हैं यानि की एक दूसरे के आमने सामने present होते हैं जिससे की electrons निकलकर target material पर टक्रा सके हैं The cathode have aluminum stem carrying a concave aluminum disc और जो cathode होता है, उसकी वो aluminum की stem से बना होता है जिसके ओपर एक concave aluminum की disc लगी होती है The anode or target is tungsten or platinum packed with copper जो anode होता है या target होता है वो tungsten और platinum को बना होता है और वो copper को पर packed होता है यानि की copper का copper block होता है जिसके ओपर tungsten और aluminum की layering या present होती है जिसको हम target बोलते हैं अब यहां पर copper का use क्यों किया क्योंकि tungsten की क्या होती है जो thermal conductivity होती है वो बहुत कम होती है क्योंकि आपको पता है एक्सर प्रोडेक्टिशन के नदा 99% heat निकलती है और 1% x-ray निकलती है तो heat को remove करने के लिए यहां में यहां पर copper block का use किया है क्योंकि copper की thermal conductivity अच्छी होती है इसलिए यह use किया गया है the radius of concavity of cathode is such that its center of focus lies on the surface of target अब हम बात करते हैं cathode की जो concavity है उसका जो radius है उसको हम इस प्रेकार रखते हैं कि उसका जो center of focus होगा वो टाइगेट की surface पर होना चाहिए जिससे की electrons का जो भी distribution है वो सारा target की surface पर हो सके electrons tube के नदर फैले नहीं the face of the target makes an angle 45 degree with the axis of the cathode neck अब जो टाइगेट का जो face है उसको हम इस प्रेकार रखते हैं कि वो 45 degree angle बना है cathode की axis के साथ यानि कि cathode की जो neck है उसकी axis के साथ है target material का 45 degree का angle बनना चाहिए the tube must be always less than 0.001 mm of HD अब हमने बात की थी कि tube के अंदर कुछ gas रखते हैं तो जो gas होगी उसकी जो amount होगा वो 0.001 mm of HD से कम होना चाहिए इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए in the gas tube a small residual of air always left अब gas tube के अंदर हमेशा थोड़ी सी air present हमेशा present होती है अब हम बात करते हैं gas tube किस तरह work करती है यानि इसकी working के बारे में होता क्या है electrons cathode से निकलते हैं और anode पर आके टकराते हैं यानि target material पर आके टकराते हैं अब हम बात करते हैं gas tube की working के बारे में When a high potential is applied between the cathode and anode the air inside the tube get ionized and electrons are produced अब जब हम cathode and anode की बीच में जो high potential है उसको हम जब apply करते हैं तो क्या होता है ट्यूब के अंदर जो air present होती है वो क्या हो जाती है ionized हो जाती है and electrons are produced और electrons का production होता है electrons के production के लिए कोई भी molecule है atom की जरूत होती है कैसे यहां पर ionized होगा जब high potential apply किया जाएगा तो होगा क्या electricity का flow होगा electricity की flow और electricity की flow से atoms के molecules ionized होंगे positive और negative ions में और electrons का production होने लगेगा these electrons move at high speed towards the anode and produce an group of electrons by collision with air molecules अब जो electrons है यह electrons क्या करेंगे high speed के अंदर anode की और move करेंगे जिससे क्या होगा produce an group of electrons by collision with the air molecules अब जब यह अनोर के तब जाएंगे तो air molecules के साथ टक्राइंगे और electrons का group को produce करेंगे यानि होगा क्या यह एक electron जो होगा वो दूसरे एक molecules के साथ टक्राइगा और उसको कुछ energy देगा और उसको भी ions में ionized कर देगा अब होता क्या है कोई भी electron टक्राइगा दूसरे electron साथ तो उसको positive negative ions में convert कर देगा तो जो positive ion होगे वो क्या होगे वो वापित से attract हो जाएंगे cathode से और more electrons को produce करेंगे the positive ion left are attracted to the cathode release more many electrons जो positive ion होगा वो क्या होगा attract हो जाएंगा cathode से और उससे own electrons होगे when the electron stream strikes the target heat and x-rays are emit, जब electrons के group है या फिर जो stream है वो target material पर strike करेगा तो heat और x-rays emit होगी the relation between the voltage applied to the tube and minimum wavelength of the x-rays emitted are given by Doohan and Hanslow यानि कि voltage हम apply कर रहे हैं tube के अंदर और minimum wavelength के x-rays मिल रही है उनके बीच में क्या relation होता है उससे Doohy और Hans ने एक low के तुरू बताया है जो low होता है lambda minimum equal to 12.4 upon kvp यानि कि हम कितना high voltage apply करते हैं अगर जो भी voltage हम apply करते हैं उसके value अगर हम या put on कर दें तो हमें जो भी axis हमें मिलने वाली है emit होने वाली है उनकी हमें minimum wavelength पता लग जाएगी यानि कि इस low से हम यह पता कर सकते हैं कि axis की wavelength कितनी है अगर हम यह voltage की value put करते हैं तो अब हम बात करते हैं disadvantages of gas tube यानि कि gas tube के क्या-क्या disadvantages है the ionization potential of gas depends upon the degree evacuation of the tube अब जो ionization potential होता है gas का वो depend करता है कि gas tube के अंदर कितनी vacuum present है a tube with much residual gas will produce x-rays at lower voltage अब जो gas tube के अंदर अगर थोड़ी gas present होगी तो वो क्या करेगी lower voltage की x-rays को produce करेगी as the voltage increases ionization potential increase जैसे हम voltage increase करेंगे तो tube के अंदर जो ionization potential होगा वो भी increase होगा कैसे अगर हम voltage increase करेंगे तो क्या होगा जो उनका ions में convert करने की जो potential है वो increase होगा क्योंकि electricity का flow होगा और ions से टकरेंगे तो ionization ज्यादा होगा molecules के अंदर and target melts और जब जब ionization potential होगा तो target melt हो जाएगा the whole tube melt means पिगल जाएगा the whole tube is filled with vapor target metal और अब जो पूरी ट्यूब है उस पूरी ट्यूब target के melt होने के काण क्या हो जाएगी vapor के अंदर convert हो जाएगी यानि की पूरी ट्यूब के अंदर vapor भड़ जाएगा and making the tube gas or tube क्या हो जाएगी the energy of x-rays are the intensity of x-rays are interlinked अब जो x-rays की जो energy है और x-rays की जो intensity होती है वो एक दोसे से interlinked होती है to increase the penetrating power evacuation has to be increased while applying the high voltage जब हम high voltage apply करते हैं तो penetrating power increase होने के साथ evacuation भी यानि की vacuum भी increase होता है कैसे होता है जब हम high voltage apply करते हैं gas tube के अंदर तो क्या होगा ions जो भी electron बनते हैं cathode पर वो क्या होंगे उनकी velocity increase होगी जब उनकी velocity increase होगी तो उनकी kinetic energy होगी वो भी increase होगी और जब ज़्यादा kinetic energy की electrons target material पर तक्राएंगे तो वो ज़्यादा penetrating power की x-rays को produce करेंगे hence a vacuum pump is always required throughout the operation इस प्रिकाल हमें vacuum pump के हमेशा जरूत होगी इस operation को चलाने के लिए so the apparatus is very complicated requires more skills to operate और अब जो apparatus है वो बहुत ज़्यादा complicated हो गया है तो इसको operate करने के लिए हमें बहुत ज़्यादा skills की ज़रूत होगी at the end of operation further ionization in the gas tube take place which produce low energy x-rays which is not required अब operation के एंड में होगा क्या यह further ionization होगा क्योंकि gas tube के अंदर कुछ gas बचीवी है जिससे ionization होगा एक दूस्टे से ठकराएंगे और low energy x-rays produce होगी जिनकी बिल्कुल भी need नहीं है बिल्कुल भी requirement नहीं है क्योंकि low energy x-rays diagnosis के लिए useful नहीं होती है क्योंकि